अमेरिकी प्रतिनिधि सभा रिपब्लिकन ने गुरुवार को भारत विरोधी टिप्पणियों के लिए मशहूर डेमोक्रेट Ilhan Omar को एक हाई प्रोफाइल समिति से बाहर कर दिया। यहूदी विरोधी के रूप में व्यापक रूप से निंदा की गई उनकी टिप्पणियों के कारण उन्हें विदेश मामलों की समिति से बाहर कर दिया गया था। सोमालिया से शरणार्थी के रूप में संयुक्त राज्य America पहुंची डेमोक्रेट कांग्रेस की एकमात्र अफ्रीकी मूल की सदस्य हैं और सदन में एकमात्र मुस्लिम महिलाओं में से एक हैं। रॉयटर्स की रिपोर्ट के अनुसार वह विदेशी मामलों के पैनल की अफ्रीका उपसमिति में शीर्ष डेमोक्रेट बनने की कतार में थीं। उमर डेमोक्रेटिक पार्टी के वामपंथी विंग का सदस्य है और स्क्वाड नामक कट्टरपंथी समूह के चार में से एक है। कांग्रेस में तीन मुसलमानों में से एक, वह मिनेसोटा के एक निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती हैं, जहां उनके जैसे बड़ी संख्या में सोमालिया के अप्रवासी हैं। अपने निष्कासन से ठीक पहले उमर ने कहा, अगर मैं इस समिति में नहीं हूं तो मेरा नेतृत्व और आवाज़ कम नहीं होगी। मेरी आवाज़ ऊंची और मजबूत हो जाएगी। डेमोक्रेट उनके पीछे मजबूती से खड़े थे। उमर ने पहले भी ऐसे बयान दिए हैं जिन्हें व्यापक रूप से यहूदी विरोधी करार दिया गया है। उनके विवादास्पद बयानों में से एक ने कहा, Israel ने दुनिया को सम्मोहित कर लिया है, अल्लाह लोगों को जगाए और उन्हें Israel के बुरे कामों को देखने में मदद करे। उन्होंने एक बयान में अन्य डेमोक्रेट्स के साथ Israel की तुलना तालिबान से भी की है। डेमोक्रेट ने कुछ भारत विरोधी टिप्पणियां भी की हैं। पाकिस्तान और उसके कब्जे वाले कश्मीर के हिस्से की यात्रा के दो महीने बाद उन्होंने पिछले साल जून में कांग्रेस में भारत की निंदा करने के लिए एक प्रस्ताव पेश किया, जिसे उन्होंने मानवाधिकार उल्लंघन और अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन कहा। उमर ने 2019 में एक विधेयक के खिलाफ भी मतदान किया, जो भारतीयों के लिए स्थायी निवास या ग्रीन कार्ड के लिए प्रतीक्षा समय को कम कर देता, जो कई दशकों तक चलता है, जिससे कई लोगों के लिए प्रतीक्षा व्यर्थ हो जाती है।